नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK by Sunil sir में। दोस्तों आज फिर से आप सभी के लिए राजस्थान के अपवाह तंत्र में आज बहुत ही शानदार वीडियो में लेकर आया हूं। वो अरब सागरीय अपवाह तंत्र का है और उसमें आज यहां पर आपको मैप में दिख भी रहा है कि आज आपको इस बात का पता लग गया कि आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर इस वीडियो में माही नदी के बारे में। आप सभी दोस्तों को नमस्ते, आप सभी को राम राम। दोस्तों अगर आप हमारी क्लास में पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि जब भी वीडियो डाला जाए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वैसे तो दोस्तों हम प्रतिदिन शाम 8:15 बजे live आते हैं, लेकिन बीच बीच में मैं rajasthan geography के बहुत ही शानदार वीडियो डालता रहता हूं, आप उसे जरूर देखें और वो भी मानचित्र सहित। लास्ट में मैं आपको नदी के बारे में कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी आपको बताने वाला हूं, वो भी आपको जरूर देखनी है। दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मध्य प्रदेश के अममोरू में एक झील है जिसका नाम मेहत झील, और मेहत झील से एक नदी निकलती है जिसका नाम है माही नदी। राजस्थान के बांसवाड़ा के खांदू गांव में प्रवेश। इस तरह से प्रतापगढ़ डूंगरपुर से बांसवाड़ा के बाद प्रतापगढ़ डूंगरपुर में आती है, तो यहाँ पर इसकी दो सहायक नदियां आती है, इधर से जाखम और ये सोम, और एक प्रसिद्ध त्रिवेणी संगम बनाती है। हम आगे बात करेंगे। डूंगरपुर से बहती हुई वापस गुजरात की तरफ जाती है। गुजरात में एक बांध बना है कडाना बांध माही सागर में, और उसके बाद ये खंबात की खाड़ी की तरफ चली जाती है। ये सोम नदी है और ये जाखम नदी है। प्रसिद्ध त्रिवेणी संगम के हम आगे बात करने वाले हैं बहुत ही विस्तार से और बहुत ही शानदार तरीके से। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं नेक्स्ट कुछ और महत्वपूर्ण बातें। ये आप यहां पर देख सकते हो, मैंने हाथ से बनाया यहाँ पर मेहत झील से माही नदी। और ये एक बड़ी शानदार बात की भारत की कि दुनिया की एकमात्र नदी जो कर्क रेखा को दो बार पार करती है वो नदी माही। ये कर्क रेखा है 23.5 डिग्री उत्तरी अक्षांश जिसको अपन कहेंगे। इसी को एक बार यहां पर पार कर रही है, एक बार यहां पर पार कर रही है, दो बार इसको पार करती है। ये यहां पर आप देख सकते हो इसकी नदी है राजस्थान में। यहाँ पर एक माही बजाज सागर बांध बना है और इसकी दोनों सहायक नदियां सोम कमला अंबा परियोजना सोम नदी पर बनी है। मोरेन, चाप, अनास, ईरू, ये सभी हरण, ये सभी इसकी सहायक नदियां हैं और अंत में ये खंबात की खाड़ी में चली जाती है। कुल लंबाई 576 किलोमीटर। बाकी आगे मैंने बहुत कुछ विस्तार से दिया है, आगे देखते हैं। यहाँ पे अगर आपसे पूछा जाए कि माही नदी का अपवाह बेसिन फैला है, तो माही नदी का अपवाह बेसिन 5 जिलों में यहाँ पर फैला हुआ है। 5 जिलों में यहाँ पर बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, उदयपुर है, चित्तौड़गढ़ है, प्रतापगढ़ है। इन 5 जिलों में फैला और सबसे ज्यादा जो अपवाह बेसिन है वो उदयपुर में। हम बात करने वाले हैं आगे बहुत ही विस्तार से, तो कहीं नहीं जाइए, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें।
तो देखिए हम यहां बात करते हैं माही नदी तंत्र के बारे में। माही नदी उपनाम देखते हैं, इस नदी को कांठल की गंगा कहा जाता है। दोस्तों प्रत्येक नदी के उपनाम से संबंधित क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछ जाते हैं, तो क्या पता पूछ लिया जाए, इसलिए मैंने यहाँ पर सभी नदियों के उपनाम भी मैं लेकर आया हूं। इससे पहले मैं चंबल का, बनास का और लूनी नदी का वीडियो डाल चुका हूं, आपने नहीं देखा तो उसमें देख लें, बहुत शानदार जानकारियां और नई नई जानकारियां आपको दी गई है। इस नदी को वागड़ की गंगा भी कहा जाता है, इसे आदिवासियों की गंगा भी कहा जाता है और दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा नदी भी इसको कहा जाता है। ये चारों क्वेश्चन दोस्तों आप याद कर लें, क्योंकि चारों बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। कौन कांठल, क्योंकि प्रतापगढ़ का प्राचीन नाम कांठल है और उसी एरिया से बहती है, इसलिए इसको कांठल की गंगा। दक्षिणी राजस्थान के बांसवाड़ा, ये डूंगरपुर का जो क्षेत्र है इसको वागड़ कहा जाता है, इसलिए उस वागड़ की भूमि पर बहती है तो वागड़ की गंगा है। दक्षिणी राजस्थान आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र है, इसलिए इस नदी को आदिवासियों की गंगा, और दक्षिणी राजस्थान में ये स्वर्ण रेखा नदी का काम करती है, इसलिए इसको दक्षिणी राजस्थान की स्वर्ण रेखा नदी कहते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि नदी का उद्गम कहां से होता है तो मेहद झील से होता है, जो अममोरू धार जिले में स्थित है और जो मध्य प्रदेश राज्य में इसका उद्गम होता है। तो राज्य पूछे तो मध्य प्रदेश, जिला पूछे तो धार, अममोरू, और स्थान पूछे तो कौन सा है, मेहद झील। चलिए देखते हैं कुछ और जानकारियां, शानदार जानकारियां। देखिए नदी की कुछ खास विशेषताएं। ये नदी अंग्रेजी वर्णमाला के उल्टे यू की आकृति में प्रवाहित होती है। अगर आपने पीछे गौर नहीं किया है तो प्लीज आप एक बार थोड़ा सा गौर कर लें। ये देखिए अंग्रेजी वर्णमाला के उल्टे यू के आकार में बह रही है और इसमें भी आप देख सकते हो, यहां पर देखिए अंग्रेजी वर्णमाला के उल्टे यू आकार में बहने वाली नदी है कौन सी, माही नदी। तो आप देख सकते हैं यहां पर। चलिए, भारत की एकमात्र नदी जो कर्क रेखा को दो बार पार करती है, ये बात भी मैं दोस्तों आपको पीछे बता चुका हूं, एक बार दोबारा देख लीजिए। ये देखिए, ये यहां से मैंने दिखा रखी है, ये कर्क रेखा है और इस कर्क रेखा को दो बार पार कर रही है, एक बार यहां काट रही है और एक बार यहां काट रही है। ये क्वेश्चन तो दोस्तों आरपीएससी ने, राजस्थान अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड ने और राजस्थान पुलिस की एग्जाम में तो कई बार पूछा भी जा चुका है। ये नदी निम्न तीन राज्यों से प्रवाहित होती है। मध्य प्रदेश के धार, अमोरू, मेहद झील से निकलती है, राजस्थान के बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर जिले में बहती है और गुजरात में ये प्रवाहित होती है और अंत में खंबात की खाड़ी में चली जाती है। अगर पूछा जाए कि कितने राज्यों से प्रवाहित हो रही तो ये तीन राज्यों से प्रवाहित हो रही है। उसके बाद अगर पूछा जाए कि माही नदी राजस्थान में कहां प्रवेश करती है तो कौन से जिले में प्रवेश करती है, बांसवाड़ा जिले में। कौन से गांव में, तो बांसवाड़ा के खांदू गांव में प्रवेश करती है। ये क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है।
माही नदी पर राजस्थान में प्रवाह है। माही नदी का राजस्थान में प्रवाह है, बांसवाड़ा में बहती है, प्रतापगढ़ में बहती है और डूंगरपुर जिले में बहती है। और इस नदी पर निम्न बांध बने हैं, तो कितने बांध? माही बजाज सागर बांध बांसवाड़ा और बोरखेड़ा नाम आपने नाम सुना होगा, जो बांसवाड़ा के बोरखेड़ा राजस्थान में बना है। कडाना बांध महीसागर गुजरात में बना है। दोस्तों ये कडाना बांध पहले पुरानी किताबों में आता है कि ये पंचमहल जिले में स्थित है, लेकिन पंचमहल नहीं, उसका विभाजन कर एक नया जिला बनाया जिसका नाम है महिसागर जिला। तो ये महिसागर जिले में स्थित है कडाना बांध। कागदी पिकअप बांध जो माही बजाज सागर बांध के नजदीक बना है और ये बांसवाड़ा राजस्थान में है। माही बेसिन राज्य के 5 जिलों में विस्तृत है, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, प्रतापगढ़ और उदयपुर में। आप पीछे देख सकते हो, मैंने आपको मैप में दिखाया था, ये जो आपको यहाँ पे एक अलग कलर में दिखा रखा है ये माही नदी का बेसिन है। और यहाँ बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, उदयपुर और डूंगरपुर, इन 3-5 जिलों में फैला हुआ है माही नदी का बेसिन। और देखिए सबसे ज्यादा बेसिन पूछा जाए तो यहाँ पर उदयपुर स्थित है, उसमें माही नदी का बेसिन सबसे ज्यादा है। दोस्तों अगर आप my class में पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। माही नदी का सर्वाधिक बेसिन उदयपुर जिले में स्थित है। नेक्स्ट कुछ और महत्वपूर्ण बातें, अगर आपसे पूछा जाए कि माही नदी की कुल लंबाई कितनी है तो 576 किलोमीटर, और अगर पूछा जाए कि राजस्थान में माही नदी की लंबाई कितनी है तो 171 किलोमीटर है। माही नदी में सबसे पहले मिलने वाली सहायक नदी ईरू नदी है, जो माही बजाज सागर बांध से पहले ही नदी में आकर मिल जाती है, उससे पहले मिल जाती है, तो सबसे पहले मिलती है ईरू नदी। माही नदी अंत में खंबात की खाड़ी में गिरती है। इस नदी पर एक प्रसिद्ध त्रिवेणी संगम है। दोस्तों ये बहुत बार पूछा गया है, बहुत शानदार बात है कि कौन सा त्रिवेणी संगम बनाती है, तो कहां बनाती है। सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए कि माही नदी पर त्रिवेणी संगम कहां बनता है, कौन से स्थान पर बनता है, तो ये नवा टापुरा गांव अर्थात नवा टापरा गांव है जो वेणेश्वर धाम डूंगरपुर जिले में स्थित है। कौन सी नदियां बनाती है, तो सोम, माही और जाखम नदियां ये प्रसिद्ध त्रिवेणी संगम बनाती है। इस स्थान पर प्रतिवर्ष माघ पूर्णिमा को एक प्रसिद्ध मेले का आयोजन होता है। कौन कौन से स्थान पर होता है, तो ये वेणेश्वर, नवा टापुरा गांव, डूंगरपुर जिले में हर साल हिंदी महीनों में माघ के महीने में पूर्णिमा की तिथि को एक प्रसिद्ध मेले का आयोजन होता है और इस मेले को दोस्तों कहा जाता है आदिवासियों का कुंभ मेला। पिछली बार राजस्थान पुलिस के एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया था और क्वेश्चन क्या पूछा गया था कि आदिवासियों के कुंभ मेले का आयोजन कौन सी 3 नदियों के त्रिवेणी संगम पर होता है, तो सोम, माही और जाखम नदियों के त्रिवेणी संगम पर बनता है। आदिवासियों के कुंभ मेले का आयोजन कहाँ होता है? वेणेश्वर, नवा टापुरा, नवा टापरा गांव में होता है। तो ये कई बार ऐसे किसी भी टाइप में पूछा सकता है।
आदिवासियों के कुंभ मेले का आयोजन कब होता है? तो माघ पूर्णिमा को। माघ पूर्णिमा को कहां मेले का आयोजन होता है? तो नवाटापुरा वड़ेश्वर धाम में होता है। इस मेले को क्या कहा जाता है? तो इसको आदिवासियों का कुंभ कहा जाता है। कैसे भी टाइप में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। निश्चित रहिए दोस्तों, rajasthan geography के विभिन्न प्रकार के वीडियो समय समय पर टॉपिक वाइज में डालता रहता हूं। इससे पहले मैंने राजस्थान की प्रसिद्ध मीठे और खारे पानी की झीलों के बारे में डाल दिए है। उसके बाद नदियों में चंबल का, बनास का, उसके बाद में लूनी नदी का डाल दिया है, आज माही नदी का है। उसके बाद में कुछ अरब सागर की नदियां और रह गई हैं उनके बारे में, उसके बाद में आंतरिक प्रवाह की नदियों की वीडियो भी मैं डालता रहूंगा। देखते हैं कुछ और बातें। अब है माही की सहायक नदियां। माही नदी की सहायक नदी में हम एक प्रसिद्ध नदी की बात करेंगे, सोम नदी। सोम नदी का उद्गम उदयपुर जिले के ऋषभ देव में बीछा मेड़ा की पहाड़ियों से होता है और इस नदी पर डूंगरपुर में सोम कमला अंबा परियोजना स्थित है। कौन सी साइड में है? तो एक बार पीछे आप इस मैप में देखिए कि कौन सी साइड में ये बना हुआ है। आप यहां पर देखिए, ये यहां पर उदयपुर स्थित है। उदयपुर के ऋषभ देव में यहां पर बना है, बीछा मेड़ा की पहाड़ियां हैं और वहां से एक नदी निकलती है जिसका नाम है सोम नदी। और सोम नदी पर यहां पर बनी है सोम कमला अंबा परियोजना जो डूंगरपुर में स्थित है। देखिए दोस्तों, ये वो प्रसिद्ध त्रिवेणी संगम है, लेकिन नदियां तीनों एक स्थान पर नहीं मिलती हैं। सोम नदी पहले आकर जाखम नदी में मिलती है और उसके बाद दोनों नदियों का पानी कहां मिलता है? माही में मिलता है। इस तरह से भी आपको यहां पर देखना है। ये जाखम नदी है, ये जाखम नदी प्रतापगढ़ से इस नदी का उद्गम होता है, छोटी सादड़ी से। यहाँ पर एक जाखम बांध भी बना हुआ है, राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध। और जाखम और सोम नदी मिलने के बाद कहां मिलती है? वेणेश्वर डूंगरपुर में आने के बाद मिल जाती है। कुछ और सहायक नदियां, ये चाप नदी है, ये हरण नदी है और ये अनास नदी है जो मध्य प्रदेश से ही आती है और यहाँ मिल जाती है। ये मोरेन नदी है जो इसी की क्या है, सहायक नदी है। तो ये था इसमें। और आप अगर पिछले वीडियो में आप देखें तो भी आप देख सकते हो, ये सोम नदी बीछा मेड़ा ऋषभ देव से आ रही है और ये जाखम नदी है जो छोटी सादरी प्रतापगढ़ से आ रही है। पहले दोनों मिलते हैं, उसके बाद में दोनों नदियों का पानी वेणेश्वर में आकर मिल जाता है। ठीक है, ये मोरेन और अनास नदियां, बहुत कुछ यहाँ पर दिखाया गया है और बहुत शानदार शानदार आपको मैं यहाँ पर वीडियो बनाकर देता हूँ। बहुत शानदार तरीके से दोस्तों आपको मैं पढ़ाता हूँ, इसलिए आप बहुत मेहनत करनी पड़ती है। वीडियो को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो इस सोम नदी पर डूंगरपुर में सोम कमला अंबा परियोजना बनी हुई है। जाखम नदी प्रतापगढ़ जिले की छोटी सादरी से निकलती है। इस नदी पर प्रतापगढ़ में एक जाखम बांध बना हुआ है। ये बांध राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है और बांध की ऊंचाई 81 मीटर है। सबसे ऊंचा बांध है ये राजस्थान का। माही की अन्य सहायक नदियों में मोरेन नदी है, भादर नदी है, ईरू नदी है, चाप नदी है, अनास नदी है, वो सभी इसकी सहायक नदियां हैं। तो दोस्तों बस ये छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा मुझे आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई जरूर करेंगे। आज के सिर्फ इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।